हेलो बच्चों, नमस्कार, स्वागत है आपका नए लेक्चर में। लेक्चर नंबर टू है ये अपना Ionic Equilibrium का। इस लेक्चर में अपन पीएच से रिलेटेड चीजें पढ़ेंगे, पीएच कैलकुलेशन करना सीखेंगे। लेकिन उसके पहले जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज है वो क्या है, आयनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर। ये आपको चीजें पहले समझ में आनी चाहिए, तभी आप पीएच वगैरह निकाल पाओगे। तो ध्यान से सुनना जरा, जो प्योर वाटर होता है ना, प्योर वाटर, प्योर वाटर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट होता है, ठीक है। तो ध्यान से लिखेंगे, H2O को ब्रेक कर लो पहले तो आप, किसमें टूटेगा, H प्लस और बेटा OH माइनस, ऐसे टूटेगा ना। अगर ये एक इक्विलिब्रियम है तो इसका कुछ इक्विलिब्रियम कांस्टेंट होगा, तो मैंने यहां लिख दिया बेटा के इक्विलिब्रियम। लिख के बताना जरा के इक्विलिब्रियम कैसे लिखते थे केमिकल बॉन्डिंग में, क्या लिखते थे बताना। K equilibrium is equal to H plus concentration into OH minus concentration upon H2O concentration, ऐसे लिखोगे आप भाई। इक्विलिब्रियम कांस्टेंट कैसे लिखते हो, concentration of the product divided by concentration of the reactant. Clear? अब मैं यहां पर एक काम कर रहा हूं, ये जो वाटर की कॉन्सेंट्रेशन है इसको मैं इधर ले जा रहा हूं, तो क्या दिखेगा आपको देखना, K equilibrium into H2O concentration is equal to H plus concentration into OH minus, ऐसा दिखेगा। अब आपने बोला कि प्योर वाटर एक वीक इलेक्ट्रोलाइट है, तो H2O की कॉन्सेंट्रेशन को अपन कांस्टेंट मान सकते हैं, जो कि 55.5 मोलर होती है, आप जानते ही हो। तो ये कांस्टेंट है, ये भी कांस्टेंट है, तो इन दोनों को मिला के मैं एक नया कांस्टेंट लिख रहा हूं, जिसको लिख रहा हूं क्या, Kw। और Kw को ही हम बोलते हैं क्या, ionic product of water. Kw ही बेटा क्या है तुम्हारा, आयोनिक प्रोडक्ट ऑफ वाटर, इसी को ही हम बोलते हैं ionic product of water, Kw। भाई नाम से क्लियर है ना, आयनिक प्रोडक्ट मतलब क्या, आयंस का प्रोडक्ट ना। तो क्या क्या आयंस है वाटर में, H प्लस और OH माइनस, तो उनकी कॉन्सेंट्रेशन के प्रोडक्ट को हम क्या बोलते हैं बेटा, आयनिक प्रोडक्ट बोलते हैं। किसका, वाटर का। क्लियर बात समझ में आ रही है ना, ठीक है। तो ये जो Kw है वो क्या है, H plus into OH minus. अब एक्सपेरिमेंटली अलग-अलग टेम्परेचर पर अगर हम बात करें तो आप बेसिकली दो टेम्परेचर का याद रखोगे, क्या, एट 25 डिग्री सेंटीग्रेड Kw जो होता है वो होता है 10 की पावर माइनस फोर्टीन, ये आपको याद रखना पड़ेगा। अगर ये 10 की पावर माइनस फोर्टीन है, ये मुझे बताना वाटर जब ब्रेक होता है तो 1 mole H plus 1 mole OH minus मिलता है, मतलब जो Kw 10 की पावर माइनस फोर्टीन है, ये दोनों इक्वल हैं, तो इसका 10 की पावर माइनस सेवन और इसका 10 की पावर माइनस सेवन कॉन्सेंट्रेशन होगा, तभी तो 10 की पावर माइनस फोर्टीन बनेगा मल्टीप्लाई करने पर, है ना। मतलब H प्लस कॉन्सेंट्रेशन ये आपकी 10 की पावर माइनस फोर्टीन, और यही किसके बराबर है, OH minus concentration, sorry minus seven, यही किसके बराबर है? 10 की power minus seven O H minus के। मतलब H प्लस कॉन्सेंट्रेशन भी 10 की पावर माइनस सेवन है और OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन भी 10 की पावर माइनस सेवन है। कहां पर? 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर बेटा, समझ गए? देखो अब अगर मैं ऐसा लिखूं, ध्यान से लिखना, एट 90 डिग्री सेंटीग्रेड तो जो Kw है वो होता है 10 की power minus twelve, H plus concentration 10 की पावर माइनस सिक्स होगा और यही किसके बराबर होगा? OH माइनस के बराबर होगा। क्यों? क्योंकि H2O जब ब्रेक हो रहा है तो 1 मोल H प्लस और 1 मोल OH माइनस मिलना मतलब इन दोनों की कॉन्सेंट्रेशन तो बराबर होंगी। सही बात है ना? इस तरीके से करना है। अब जरा आप गौर से देखो, आप बोलोगे सर एक बात बताना जरा, 25 डिग्री सेंटीग्रेड से जैसे ही टेम्परेचर 90 डिग्री पर आप गए तो कुछ कुछ हुआ, क्या क्या हुआ देखना जरा। 10 की पावर माइनस फोर्टीन से कौन से, जो Kw है 10 की पावर माइनस फोर्टीन से वो 10 की पावर माइनस ट्वेल्व पे आ गया, तो ये बड़ा या कम हुआ? नेगेटिव में कम होने का मतलब बढ़ना होता है, इतना तो पता है ना मैथ्स। तो 10 की पावर माइनस फोर्टीन से कहां आ गए आप? 10 की पावर माइनस ट्वेल्व पर आ गए, मतलब Kw बढ़ा। H प्लस कॉन्सेंट्रेशन और OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन क्या हुई? वो भी बढ़ी, दोनों ही बढ़ी, ठीक है। मतलब H प्लस भी बढ़ता है, OH माइनस भी बढ़ता है, Kw भी बढ़ता है। कब? जब टेम्परेचर बढ़ाते हो। तो ऐसा क्यों होता है पूछो क्यों, ध्यान से देखना जरा। अगर मैं आपसे बोलूं क्या आपको वो याद है क्या, वही कि अगर टेम्परेचर डिपेंडेंस में इक्विलिब्रियम कांस्टेंट पे देखूं तो मैं ऐसे लिखूंगा क्या, log K2 by K1, तो मैं यहां Kw2 और Kw1 लिख रहा हूं। वांट ऑफ इक्वेशन याद आ रही ना? हाँ, is equal to delta H upon 2.303 R 1 upon T one minus 1 upon T two. अब मुझे एक बात बताना, डिसोसिएशन ऑफ वाटर क्या होगा? एंडोथर्मिक होगा ना। डेल्टा एच क्या होगा इसका? पॉजिटिव, क्योंकि तोड़ना है आपको। तो dissociation of water is endothermic, इसका मतलब डेल्टा एच क्या है बेटा? डेल्टा एच क्या है? पॉजिटिव है, डेल्टा एच पॉजिटिव है। अब देखना जरा, डेल्टा एच पॉजिटिव है, टी वन कम है और टी टू ज्यादा है, मतलब टेम्परेचर बढ़ा रहा हूं। अगर टी वन कम टी टू ज्यादा है तो ध्यान से देखना, टी वन कम है तो वन अपॉन टी वन ज्यादा होगा ना, समझ रहे हो, सिंपल मैथ्स है। टी वन अगर कम है तो वन अपॉन टी वन ज्यादा, और ये कम, ये ज्यादा है और ये कम है, ज्यादा में से कम को माइनस करोगे तो प्लस निकल के आएगा ना बाहर, और डेल्टा एच भैया पहले से ही तुमने प्लस बोल दिया, मतलब ये भी प्लस और ये भी प्लस, मतलब इधर वाली चीज पूरी प्लस। और लॉग के अंदर यहां पर क्या होना चाहिए कि प्लस बाहर निकल के आए, तो किस क्वांटिटी का लॉग प्लस निकल के आता है, जब वो सॉल्व होता है तो प्लस निकल के आता है ग्रेटर देन वन का, मतलब ये चीज ग्रेटर देन वन होनी चाहिए। ये चीज ग्रेटर देन वन होने का मतलब क्या है, के डब्ल्यू ज्यादा होना चाहिए, के डब्ल्यू टू ज्यादा होना चाहिए, किससे, के डब्ल्यू वन से।
समझ रहे हो बात को? तो के डब्ल्यू वन कम होता है, के डब्ल्यू टू ज्यादा होता है। ये बहुत बेसिक चीज है, वांट हॉफ इक्वेशन से ही हमने इसको समझा दिया कि भैया डिसोसिएशन ऑफ वाटर एंडोथर्मिक है तो डेल्टा एच तुम्हारा पॉजिटिव निकलना है, टेम्परेचर टी वन एक टी टू, टी वन से टी टू बढ़ा रहे हो तो वन अपॉइंट टी वन क्या होगा, टी वन कम है तो वन अपॉइंट टी वन ज्यादा होगा, वन अपॉइंट टी टू कम होगा, तो ये पॉजिटिव निकल के आएगा। ये आपने पहले से ही पॉजिटिव बोल दिया, क्यों, एंडोथर्मिक है, तो ये एंडोथर्मिक की वजह से पॉजिटिव, और ये वाली वैल्यू भी क्या हो गई तुम्हारी, पॉजिटिव हो गई। तो ओवरऑल पॉजिटिव लॉग के अंदर कब निकल गया आता, जब ग्रेटर देन वन चीज होती है। और ये लॉग कौन सा है, बेस टेन वाला है। तो के डब्ल्यू टू बड़ा होगा, के डब्ल्यू वन छोटा होगा, तभी तो क्या बोला, यही तो आया एक्सपेरिमेंटली। तो 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे 10 की पावर माइनस फोर्टीन होता है, और नियरली 80 डिग्री पे 10 की पावर माइनस थर्टीन होता है, और 90 पर 10 की पावर माइनस ट्वेल्व होता है। तो आपको ये दोनों ध्यान रखनी है, जिसमें से मोस्ट ऑफ द केसेस में आपको ये मिलेगा। अगर टेम्परेचर कुछ नहीं दिया तो बाय डिफॉल्ट हम 25 डिग्री सेंटीग्रेड मान के चलते हैं। अब इसी के बेसिस पर हम यहां पर पीएच स्केल की बात करेंगे, तो ध्यान से लिखना जरा, पीएच स्केल, ये तो हमने क्या समझा दिया, ionic product of water. PH scale की बात करेंगे, सोरेनसन ने ये बनाई थी। पीएच स्केल किसने बनाई थी, सोरेनसन ने बनाई थी। इसका कोई भी फिजिकल सिग्निफिकेंस नहीं है, ये सिर्फ और सिर्फ थोड़ा बोलचाल की भाषा आसान हो जाए उसके लिए बनाया गया। जैसे अगर मान लो लैब में दो लोग बात कर रहे हैं, ठीक है, एक, एक मान लो बच्चे ने बोल दिया कि point zero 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 one two three five का निकालना जरा सोल्यूशन, तो कितना गंदा लग रहा बोलने में। अगर वहीं ऐसा बोल दें कि भाई पीएच दो का निकाल दो, या पीएच तीन का, या पीएच साढ़े तीन का सोल्यूशन निकाल देना जरा, तो कितना अच्छा लग रहा है, आसान लग रहा है ना। मतलब कहानी यही है, पीएच स्केल बनाई गई है, पहली बात तो ये डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए वैलिड होती है, कॉन्सेंट्रेटेड सॉल्यूशन के लिए वैलिड नहीं होती, सोरेनसन ने बनाई थी, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो अपन पॉइंट्स लिख लेते हैं। पहला, मेड बाय सोरेनसन, ठीक है, valid for dilute solution, valid for dilute solution, usually dilute solution के लिए अपन यूज करते हैं, है ना, मतलब जिसकी कॉन्सेंट्रेशन बहुत कम हो, टेन की power minus one, minus two, minus three, इस टाइप से, पॉइंट जीरो जीरो वन ऐसा, तो बहुत कम कॉन्सेंट्रेशन वालों के लिए यूज करते हैं। अब पीएच स्केल का मतलब क्या है वो समझ लो। पहले तो मैं पीएच का फॉर्मूला लिखूंगा, क्या, pH is equal to minus log of, ध्यान से सुनना, minus log of H plus concentration, base ten वाला। तो नेगेटिव लॉग होता है ये किसका, H plus concentration का। अब यहां H plus concentration पुट करके पीएच आप निकाल सकते हो, ठीक है। अब जैसे पीएच का फॉर्मूला लिखा वैसे ही किसका होता है, पीओएच का भी होता है। क्या करोगे पीओएच में, minus log of concentration of क्या लिखोगे, OH माइनस। बहुत सिंपल सिंपल सी चीजें है ना, कुछ भी लिख दें आपको, P के साथ कुछ भी लिख दें तो अपन ऐसा लिख सकते हैं। जैसे मान लो आपसे बोला गया है पी के डब्ल्यू, तो क्या बोलोगे, minus log of base ten है ये, है ना, ये ध्यान रखना, के डब्ल्यू। तो P का मतलब याद रख लो आप, तो माइनस लॉग होता है। जैसे मान लो सपोज ऐसा लिखा है पी के, क्या लिखोगे, माइनस लॉग के।
ठीक है, पीकेबी क्या लिखोगे? माइनस लॉग के बी। बहुत आसान है, बहुत आसान है। पी पंकज बताना जरा क्या आएगा, पी पंकज क्या आएगा? पी का मतलब क्या होता है? माइनस, तो माइनस लॉग पंकज। भाई कितना आसान है भाई, पी का मतलब याद रखो ना, पी क्या होता है? पी होता है माइनस लॉग। अब आप कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है, ये तो हमने अपना नाम लिख दिया, आप अपने नाम का भी बना लो, ठीक है। तो पीएच लिखो, पीओएच लिखो, पीकेडब्ल्यू लिखो, पीके लिखो, पीकेबी लिखो, पी पंकज लिखो, पी दिवाली लिखो, पी दशहरा लिखो, पी क्रिसमस लिखो, पी न्यू ईयर लिखो, कुछ भी लिखो, P corona minus log corona, मतलब कुछ भी आप लिख सकते हो, है ना। तो पीएच स्केल अभी हम बनाएँगे, लेकिन पहले अपन ने बेसिक चीज समझ ली कि पीएच स्केल में पीएच निकालते कैसे हैं, किसने बनाई थी, किसके लिए वैलिड होता है। डाइल्यूट सॉल्यूशन के लिए वैलिड है, सोरेनसन ने बनाई थी, और पी को हम ऐसे लिखते हैं, देख लो आप, ठीक है। तो बहुत आसान चीज है। अब अपन इसकी स्केल बना लेते हैं। 25 डिग्री सेंटीग्रेड पे स्केल एक देखेंगे और 90 डिग्री सेंटीग्रेड पे देखेंगे और कंपैरिजन कराएँगे दोनों का, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों, तो आप अपन स्केल बना लेते हैं। दो अलग-अलग टेम्परेचर पे हम समझेंगे जरा, 25 पर और 90 पर, ध्यान देना। अगर मैं पीएच स्केल लिखूं तो ध्यान से सुनना जरा। तुम्हारा जो P, अ, केडब्ल्यू था, केडब्ल्यू यहां पर क्या था, ध्यान से बताना। यहां पर, यहां जो केडब्ल्यू था वो था तुम्हारा क्या, H plus concentration into OH minus concentration, ठीक है। और 25 डिग्री सेंटीग्रेड पर केडब्ल्यू क्या था, 10 की पावर माइनस फोर्टीन था, H plus और OH माइनस का प्रोडक्ट। और ये भी हमें पता था क्या कि H plus concentration individually देखें तो 10 की पावर माइनस सेवन और OH माइनस भी इतनी ही रहेगी, ये पक्का आपको पहले से पता है, ठीक है। अब जरा ध्यान से सुनना, अगर तुम्हारा Kw, अगर तुम्हारा Kw 10 की पावर माइनस फोर्टीन है तो जो तुम्हारा स्केल जाएगा वो तुम्हारा स्केल जाएगा 0 से 14 तक, ठीक है। और मिड पॉइंट क्या आएगा 0 से 14 का, 7 मान लेते हैं, यहां पर आया, ठीक है। तो ये जो 7 है ये किसी भी पर्टिकुलर एसिड के लिए अगर हम पीएच की बात करेंगे तो पीएच 7 है, ये न्यूट्रल पॉइंट बोलते हैं इसको। क्या बोलते हैं बेटा? न्यूट्रल पॉइंट। तो ये पॉइंट क्या है? न्यूट्रल। और इसके इस तरफ, इसके इस तरफ एसिडिक सॉल्यूशन होता है और इस तरफ 7 से 14 बेसिक सॉल्यूशन होता है। तो किसी पर्टिकुलर एसिड के लिए अगर आपने पीएच निकाला या बेस के लिए निकाला, मतलब किसी स्पीसी के लिए आपने निकाला, तो अगर आपने पीएच निकाला और पीएच 0 से 7 के बीच में आ रहा है तो आप बोल दोगे सॉल्यूशन एसिडिक है। अगर 7 से 14 आ रहा है तो सॉल्यूशन क्या है? बेसिक है। 7 कैसे डिसाइड होता है? यहां से H plus O H minus concentration 10 की पावर माइनस सेवन माइनस सेवन, ये न्यूट्रल पॉइंट के लिए है। सिमिलरली अगर मैं बात करूं इसकी, ध्यान से देखना जरा, अगर मैं केडब्ल्यू पूछूं आपसे तो आप जानते हो H plus into O H minus, ये पक्का पता है हमें। केडब्ल्यू क्या था 90 डिग्री पे? ये था बेटा 10 की पावर माइनस ट्वेल्व, और जो कि किसके बराबर है, H plus into O H minus के बराबर। मतलब यहां पर जो आपने लिखा सिमिलर वो भी ऐसे ही लिखेंगे, और ऐसा बोलेंगे कि H plus क्या है, 10 की पावर माइनस सिक्स है, और OH माइनस क्या है, 10 की पावर माइनस सिक्स है। ठीक है, इतना मोलर बोल सकते हो, इतनी मोलर कॉन्सेंट्रेशन है। तो इसका जो मिड पॉइंट आएगा वो क्या आएगा, इसका मिड पॉइंट आएगा आपका 6। क्यों, 0 से 12 तक ही स्केल जाएगी अब आपकी, है ना। जितना आपका केडब्ल्यू है ना उसकी जो पावर दिख रही है आपको उतना ही स्केल जाती है। ये जो पॉइंट आएगा ये क्या आएगा, न्यूट्रल। अब 6 पर न्यूट्रल है और यहां से यहां से यहां तक ये क्या है बेटा, एसिडिक है, और यहां से यहां तक ये क्या है बेटा, बेसिक सॉल्यूशन है। तो मिड पॉइंट तुम्हारा 6 है, 0 से 6 के बीच में एसिडिक सॉल्यूशन होता है और 6 से 12 के बीच में बेसिक सॉल्यूशन होता है, और मिड पॉइंट तुम्हारा न्यूट्रल हो गया। अब ध्यान से सुनना, अगर तुमसे ऐसा बोला गया कि pH is equal to 7 at 90 degree centigrade, तो बताओ कैसा सॉल्यूशन का नेचर होगा। तो 6 पर न्यूट्रल है ना, तो 7 पर तो बेसिक होगा ना। समझना बात को जो मैं कह रहा हूं। पीएच अगर 7 बोल दे कब, इस पर, तो क्या होगा, बेसिक। और पीएच अगर 7 इस पर बोले तो न्यूट्रल सॉल्यूशन। ठीक है, अगर ऐसा बोले, ये पीएच स्केल है, ये क्या लिखा मैंने, ये सब पीएच है, ये ध्यान रखना, ठीक है, पीएच है ये। 0 से 6 एसिडिक, 6 से 12 बेसिक, 0 से 7 एसिडिक, 7 से 14 बेसिक। यहां 7 न्यूट्रल पॉइंट है, यहां 6 न्यूट्रल पॉइंट है। तो टेम्परेचर बढ़ाने पर क्या हुआ, यहां पर टेम्परेचर बढ़ाने पर केडब्ल्यू बढ़ गया। ठीक है, ध्यान सुनना, टेम्परेचर बढ़ाया तो केडब्ल्यू बढ़ गया, और केडब्ल्यू बढ़ने से क्या होता है, H प्लस कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ती है और OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन भी बढ़ती है। मतलब आपका पीएच कम होता है और पीओएच भी कम होता है, क्योंकि ओवरऑल छोटी हो जाती है स्केल। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, एम आई स्टार लिखेंगे अपना वाला। क्या टेम्परेचर बढ़ाया तो केडब्ल्यू बढ़ा, केडब्ल्यू बढ़ा तो H plus भी बढ़ा और OH माइनस भी बढ़ा, दोनों बढ़ेंगे क्योंकि 10 की पावर माइनस सिक्स, 10 की पावर माइनस सिक्स हो गए। और H plus बढ़ाओगे तो पीएच क्या होता है, माइनस लॉग H plus, तो H plus बढ़ाओगे तो बेटा पीएच कम होगा। सिमिलरली OH माइनस बढ़ाओगे तो पीओएच कम हो जाएगा। क्यों, pOH is equal to minus log of OH minus. समझ गए बात को? तो ये कहानी है पीएच स्केल की। बस आपको ये ध्यान रखना है कि स्केल कौन सी वाली यूज करनी है। टेम्परेचर कुछ नहीं दिया तो बाय डिफॉल्ट 25 डिग्री, अगर उन्हें स्पेशली पूछना होगा तो कोई पर्टिकुलर टेम्परेचर दे देंगे, जैसे 70 डिग्री या 80 डिग्री, कुछ आपको पीएच, पीकेडब्ल्यू या पीएच वगैरह कुछ बता देंगे, पूछ लेंगे नेचर ऑफ द सॉल्यूशन, है ना, उस टाइप के क्वेश्चन होंगे आपके पास। चलो इसको नोट करो, बहुत बेसिक सी चीज थी, इतना अगर आपने ध्यान रख लिया तो क्वेश्चन बन जाएंगे आपके। ठीक है, चलो नोट कर लो।
चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं और पीएच निकालना सीखते हैं। अब आप यहां से ध्यान देना, यहां से अगर आपने ध्यान दे दिया तो सारा का सारा पीएच वाला सब सिस्टम समझ जाओगे आप, है ना। पहला केस मैं ले रहा हूं पीएच कैलकुलेशन में, स्ट्रॉन्ग एसिड हो या फिर बेस हो। क्या बोला मैंने? स्ट्रॉन्ग एसिड हो या फिर बेस हो, तो हमें करना क्या है, जैसे मैं एसिड से आपको समझा देता हूं, सिमिलरली बेस के लिए भी हम वैसे ही लगाएंगे। क्या, अगर H प्लस कॉन्सेंट्रेशन तुम्हारी 10 की पावर माइनस सिक्स मोलर से ज्यादा है, जैसे 10 की power minus one, minus two, minus three, minus four, minus five, इस टाइप से, है ना, तो अगर इससे ज्यादा है तो तुम पीएच कैसे निकालोगे? मैं एक क्वेश्चन सॉल्व करके बता देता हूं। क्वेश्चन के फॉर्म में लिखेंगे क्या, फाइंड पीएच ऑफ 10 की power minus three molar HCl। तो क्या करोगे आप, आप मुझे बता सकते हो एचसीएल में कितने H प्लस हैं? एक ही H प्लस है ना, तो एचसीएल में एक ही H प्लस है, तो H प्लस कॉन्सेंट्रेशन ये आपकी आएगी 10 की पावर माइनस थ्री मोलर। क्या आएगी? 10 की पावर माइनस थ्री मोलर। क्यों? ए एचसीएल में एक ही मोल H प्लस है ना, तो कॉन्सेंट्रेशन सेम आएगी। यहां से तुम पीएच निकाल लो, कैसे? Minus log of H plus concentration, और ये क्या पुट करोगे, minus log of H plus concentration 10 की पावर माइनस थ्री। अब तुम्हें फॉर्मूला याद होना चाहिए, क्या? लॉग ए की पावर बी क्या होता है, बी लॉग ए, तो माइनस थ्री आगे आएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस थ्री। लॉग टेन तो वन होता है ना, तो पीएच कितना हो गया आपका, तीन। ऐसे करना है आपको, ठीक है। अगर मान लो आपके सामने ऐसा आ गया, एक और ध्यान से देखना, फाइंड पीएच ऑफ 10 की power minus three molar H two S O four दे दिया, तो क्या करोगे? अगर आपको स्ट्रॉन्ग एसिड है मैं H two S O four दे दिया, तो मुझे बताना जरा इसमें कितने H प्लस हैं, दो, तो बेटा H प्लस क्या हो जाएगा, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री। तो अब यहां से पीएच निकालो, क्या, minus log of H plus concentration. अब जरा ध्यान देना, ये इसको सॉल्व करना है तो आप बार बार सॉल्व करोगे, कैसे, log A into B, log A plus log B, फिर आगे बढ़ोगे। मैं आपको डायरेक्ट बता देता हूं, बहुत इंपॉर्टेंट चीज, क्या, सीधा फॉर्मूला याद रखो, क्या, कभी अगर आपको ऐसा मिले, कैसा, pH is equal to minus log A into ten की पावर माइनस बी, तो ये पूरा का पूरा सॉल्व होके बी माइनस लॉग ए आता है। आप सॉल्व करके देख लो, लॉग की प्रॉपर्टी लगा के यही आएगा। तो आप सीधा सीधा ये ध्यान रखो, डायरेक्ट ये लिखेंगे, क्योंकि ऐसा कई बार करना पड़ेगा आपको इस चैप्टर में, है ना। तो सीधा सीधा बताना जरा, minus log A into ten की power minus B is equal to B minus log A. अब लॉग की कुछ वैल्यूज याद होनी चाहिए आपको, जैसे लॉग टू कितना होता है आपका, पॉइंट थ्री, ठीक है, तो थ्री माइनस पॉइंट थ्री कितना आ गया ये, टू पॉइंट सेवन। तो पीएच क्या आ गई इसकी, टू पॉइंट सेवन। इस तरीके से आपको अटेम्प्ट करना है क्वेश्चन, समझ गए? तो अगर आपकी कॉन्सेंट्रेशन टेन की पावर माइनस सिक्स से ज्यादा है, जैसे इस टाइप के केसेस, तो आपको कैसे सॉल्व करना है प्रोसेस मैंने बता दिया, ये फॉर्मूला आप ध्यान रखना, ठीक है। और लॉग की कुछ वैल्यू याद कर लो, लॉग टू होता है आपका पॉइंट थ्री, लॉग थ्री होता है पॉइंट फोर एट, ठीक है। लॉग फोर कैसे निकालोगे, two log two, log four is equal to two log two होता है, है ना। तो टू इंटू लॉग टू कितना है, पॉइंट थ्री, तो पॉइंट सिक्स हो जाएगा ऐसा। अभी मैं आपको वैल्यू लिख भी दूंगा, है ना। दूसरा केस देखना, सेकंड, अगर H प्लस कॉन्सेंट्रेशन तुम्हारा, ध्यान से देखना, अगर H प्लस कॉन्सेंट्रेशन टेन की पावर माइनस सिक्स मोलर से कम है, जैसे टेन की power minus seven, minus eight, minus nine इस टाइप से, तो क्या करना है आपको ध्यान से देखना, क्वेश्चन के फॉर्म में बता रहा हूं। फाइंड पीएच ऑफ टेन की power minus eight molar HCl, ध्यान से देखना। कई लोग यहां गलती ये करते हैं बेटा, बहुत कॉन्सेप्चुअल चीज चल रही है, ठीक है। कई लोग गलती ये करते हैं, अच्छा सर एचसीएल है तो एक मोल H प्लस है तो H प्लस कॉन्सेंट्रेशन कितनी आएगी, टेन की पावर माइनस एट, तो यहां से पीएच कितना आ जाएगा, माइनस लॉग टेन की पावर माइनस एट, तो पीएच कितना आ जाएगा, एट आगे आ जाएगा लॉग ए की पावर बी, और पीएच एट आ जाएगा, मतलब ये तो सेवन से ज्यादा आ गया। ओ भाई साहब गलती हो गई। क्यों गलती हो गई, क्यों? आपको ये पता है कि ये क्या है, एसिड है ना बेटा, एचसीएल एसिड है। अगर एचसीएल तुम्हारा एसिड है तो एसिड की पीएच सात से ज्यादा कैसे आ सकती है? मतलब ये गलत है भाई, ये पूरा गलत कर रखा है तुमने, मतलब कुछ ना कुछ लोचा है। अब क्या लोचा है ध्यान से सुनना। एक्चुअल में होता क्या है, एचसीएल को हम पानी में डालते हैं तो पानी से भी तो H प्लस आएंगे। अच्छा एचसीएल से H प्लस कितने आएंगे, टेन की पावर माइनस एट, और पानी से H प्लस कितने आएंगे, टेम्परेचर कुछ नहीं दे रखा, 25 डिग्री सेंटीग्रेड, मतलब टेन की पावर माइनस सेवन। मतलब हमें यहां जरूरत है H प्लस नेट कॉन्सेंट्रेशन निकालने की, जो कैसे निकालोगे, वो निकालोगे H प्लस फ्रॉम एसिड, ध्यान से सुनना, plus H plus from water. तो H प्लस फ्रॉम एसिड और H प्लस फ्रॉम वाटर भी लेना पड़ेगा। अच्छा मैंने यहां क्यों नहीं ली? अरे भैया यहां मैंने ले ली लेकिन बताया नहीं, क्यों? ध्यान से सुनना। मैं यहां H प्लस नेट लिखूंगा फ्रॉम एसिड, और यहां चलो थोड़ी देर के लिए मैं ऐसे लिख देता हूं प्लस टेन की power minus seven from water. तो ऑब्वियसली इसके रेस्पेक्ट में ये तो वैसे ही नेग्लेक्ट हो जाएगा ना, इसलिए अपन इसको लिखो ही मत। तो हमें पहले से ही पता है, हमने दिमाग में ही कर लिया कि टेन की पावर माइनस सेवन ऐड करेंगे, फिर इसके रेस्पेक्ट में ये वाली बहुत छोटी है तो उसको नेग्लेक्ट करेंगे, तो पहले से ही नेग्लेक्ट करके चलो, तो इसलिए अपन ने डायरेक्ट लिखा यहाँ पे। यहां ऐसा नहीं करना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि फ्रॉम एसिड जो आएगी वो टेन की पावर माइनस एट आएगी और वाटर से टेन की पावर माइनस सेवन, तो इसके रेस्पेक्ट में ये नेग्लिजिबल नहीं है। अगर नेग्लिजिबल नहीं है इसका मतलब टेन की पावर माइनस एट और टेन की पावर माइनस सेवन दोनों ऐड होंगे, ध्यान से सुनना। तो अब तुम्हारा H प्लस नेट क्या आएगा, पीएच क्या आएगा, पीएच आएगा minus log of H plus net, मतलब टेन की पावर माइनस एट प्लस टेन की पावर माइनस सेवन। अब इसको आपको सॉल्व करना और आपका आंसर आ जाएगा। कॉन्सेप्ट समझ लो, बाकी मैं अभी इसको सॉल्व कर दूंगा। ध्यान से सुनो पहले, केस 1 H plus अगर 10 की पावर माइनस सिक्स मोलर से ज्यादा है, 10 की power minus one, minus two, minus three, minus four, minus five या फिर इस टाइप से कुछ है, ठीक है, टू इंटू टेन की पावर माइनस थ्री, तो अगर ऐसा आ रहा है तो आप डायरेक्ट सॉल्व करोगे पीएच। आपको वाटर से H plus लेने की जरूरत नहीं, क्योंकि वो लेते हो और नेग्लेक्ट कर देते हो, इसका मतलब पहले से याद रखो ना कि नहीं लेना है, है ना। यहां क्या करोगे, वाटर से भी ऐड कर दोगे 10 की पावर माइनस सेवन, क्योंकि यहां पर नेग्लिजिबल नहीं है। तो अब पीएच निकाल लो आप, इसकी सॉल्व कर लेते हैं। 10 की पावर माइनस एट को आप कॉमन ले लो, 1 प्लस टेन लिख सकता हूं मैं, 1 प्लस टेन कितना होता है 11, तो 10 की पावर माइनस एट और इंटू इलेवन हो गया ये। तो अब मैं इसको ऐसे लिख रहा हूं, ध्यान से देखना, minus log eleven into ten की पावर माइनस एट, तो ये यही बन गया फॉर्मूला। देखो बार बार आएगा ये फॉर्मूला, क्या लिखूंगा, eight minus log eleven, eight minus log eleven, ठीक है। और ये जो एट माइनस लॉग इलेवन है ना भाई, लॉग टेन तुम्हारा 1 होता है, तो लॉग इलेवन वन से थोड़ा ज्यादा होगा, तो एट माइनस वन तो सेवन होता है, लेकिन 1 से थोड़ा ज्यादा माइनस करोगे। सपोज, सपोज मैं ऐसा मान लेता हूं, चलो लॉग इलेवन आपका 1.1 है, तो एट माइनस वन पॉइंट वन कितना आएगा, 6.9 के आसपास आएगा, है ना। तो पीएच जो क्या आएगी वो नियरली 6.9 आएगी आपकी। और ये आंसर अब आप याद कर लोगे क्योंकि हमेशा ऐसे ही आएगा। कैसे, अगर तुम्हें ये केस मिल गया, तुम पहले केस पहचानोगे, ये ध्यान रखना। अगर तुम्हें ये केस मिल गया 10 की पावर माइनस एट, टेन की power minus nine, minus ten, minus eleven, minus twelve, तो आप ये सब लेकर सॉल्व करोगे तो किसी का 6.92, किसी का 6.96, किसी का 6.97 ऐसा आएगा, मतलब 6.9 के आसपास ही आएगा। मतलब आप क्या करोगे, इस केस में एक बार सॉल्व करके मैंने दिखा दिया, अब आगे से याद रख लो। क्या कभी भी ये केस आया ऑप्शन में चमकता हुआ कहीं ना कहीं 6.9 दिखेगा, वही लगा देना। मैंने बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे देखे हैं जिसमें ये केस आता है, तो आप सीधा 6.9 लगाओ, कोई दिक्कत नहीं है। एग्जैक्ट निकालना है तो आप निकाल सकते हो। मान लो कभी आपको 10 की पावर माइनस नाइन दे दिया तो 10 की power minus ten, minus nine plus ten की पावर माइनस सेवन, फिर से सॉल्व कर लेना पूरा, अगर एग्जैक्ट निकालना चाहते हो तो। वैसे तो आपको कभी दिखेगा नहीं ऐसा कि ऑप्शन ही ऐसा दे दिया कि 6.192 दे दिया और एक 6.93, ऐसा नहीं करते, इतने पागलपन नहीं करते वो लोग, है ना, एग्जामिनर। तो एग्जामिनर क्वेश्चन जब भी देगा आपको ऑप्शन बहुत अच्छा सा देगा। एक तो तुमको पीएच 8 देगा, दूसरा आपको एक 6 दे देगा, तीसरा कोई 10-12 में दे देगा, और चौथा ऑप्शन चमकता हुआ 6.9 दिखेगा, वही आंसर लगा देना। समझ गए बात को? तो इस केस का आंसर 6.9 के आसपास याद कर लो पहले से ही। इन केसेस का हम सॉल्व करके निकाल लेंगे। अब कई लोगों के दिमाग में सवाल कि सर ग्रेटर देन 10 की पावर माइनस सिक्स में तो चलो ये हो गया, लेस देन 10 की पावर माइनस सिक्स में ये हो गया, तो 10 की पावर माइनस सिक्स अगर हो जाए तो क्या होगा? 10 की पावर माइनस सिक्स अगर हो जाए तो बेटा वहां 10 की पावर माइनस सेवन नेग्लेक्ट नहीं होगा, मतलब वो इस केस के अकॉर्डिंग चलेगा। फिर से सुनना जरा, 10 की पावर अगर माइनस सिक्स हो जाए तो 10 की पावर माइनस सेवन अगर आ गया आपका तो वो इस केस के अकॉर्डिंग चलेगा, लेकिन उसका तुम्हारा 6.9 नहीं आएगा, उसका 6 से कम आएगा। क्यों? 10 की पावर माइनस सिक्स करोगे प्लस 10 की पावर माइनस सेवन करोगे, भाई 10 की पावर माइनस सिक्स प्लस 10 की पावर माइनस सेवन, इसको तुम सॉल्व करोगे तो वो सिक्स पॉइंट, सॉरी, सिक्स के अंदर आएगा। मैं आपको बताता हूं ध्यान से, देखो यहीं बता देता हूं। अगर मैं ऐसा बोल दूं If H plus concentration is 10 की पावर माइनस सिक्स, तो H प्लस नेट क्या निकालोगे भाई? H प्लस कॉन्सेंट्रेशन क्या है ये, जैसे सपोज मैं ऐसा लिख देता हूं 10 की power minus six molar H C L, तो ज्यादा क्लियर समझ में आएगा, जैसे अपन ने ये लिया था ना वैसे ही। तो H प्लस नेट क्या आएगा, 10 की पावर माइनस सिक्स और 10 की power minus seven from water. तो अब ये नेग्लेक्ट नहीं होगा, मतलब अब इसको सॉल्व करोगे तो क्या करोगे, 10 की पावर माइनस सेवन कॉमन ले लेता हूं, तो ये हो जाएगा क्या, 10 प्लस वन। अब ये हो गया आपका 10 की power minus seven into eleven, तो पीएच क्या आ गया, minus log of eleven into ten की पावर माइनस सेवन आ गया, मतलब सेवन माइनस लॉग इलेवन आएगा। सपोज लॉग इलेवन तुम्हारा वन पॉइंट वन है, ठीक है, तो सेवन माइनस वन पॉइंट वन, तो ये आएगा आपका फाइव पॉइंट नाइन के आसपास। मतलब पीएच क्या आएगी, लेस देन सिक्स आएगी, अप्रोक्सीमेटली लिख देता हूं मैं ना, एग्जैक्ट कैलकुलेशन तो नहीं करी मैंने, इसको वन पॉइंट वन मान लिया तो अप्रोक्सीमेटली। मतलब अब ध्यान से सुनना, टेन की पावर माइनस सिक्स से ज्यादा ऐसे सॉल्व करना है, बहुत ध्यान से सुनना जो बोल रहा हूं। टेन की पावर माइनस सिक्स से भैया अगर ज्यादा है एच प्लस तो ऐसे सॉल्व करो, टेन की पावर माइनस सिक्स से कम है तो आंसर याद है कितना, सिक्स पॉइंट नाइन, सॉल्व करना है तो ऐसे करो। और टेन की पावर माइनस सिक्स अगर हो गया तो फाइव पॉइंट नाइन, छह से थोड़ा सा कम, क्योंकि वो नेग्लेक्ट नहीं होगा। समझ गए बात को? तो इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। तो पहला केस हो गया आपका H प्लस कॉन्सेंट्रेशन से रिलेटेड। अब इसी केस में हम क्या करेंगे, जैसे ये तो मैंने एसिड का बता दिया, मान लो तुमसे बेस का बोले तो बेस में भी यही कर लेना सेम, लेकिन वहाँ H प्लस ना आके तुम्हारा क्या आने लगेगा, OH माइनस आने लगेगा। सॉल्व करोगे तो वहाँ पीएच नहीं निकलेगी तुम्हारी, ये सब क्या आएँगी, पीओएच आएँगी, ये सब के सब क्या आएँगी, पीओएच आएँगी। तो अगर आपको फिर पीएच निकालना है तो क्या करोगे, pH plus pOH is equal to fourteen होता है। क्यों, H प्लस और OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन का प्रोडक्ट जो है वो टेन की पावर माइनस फोर्टीन है। तो एक फॉर्मूला आपको फिर ये अप्लाई करना पड़ सकता है, यहां लिख देता हूं, बहुत ध्यान से लिख लेना आप, है ना, pH plus pOH is equal to ten की, आ, फोर्टीन लिख देता हूं ना, ये फॉर्मूला बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। तो ये सबका सब जो चीज तुम निकालोगे, अगर बेस आ गया स्ट्रॉन्ग बेस, मान लो NaOH बोल देते तो ये सारी चीजें तुम्हारी पीओएच आती फाइनल, जैसे ये पीओएच आता, ये पीओएच आता, ये पीओएच आता। तो आप जब पीएच निकालते तो 14 में से माइनस कर देते, तो 14 में से इसको माइनस कर देते, 14 में से इसको माइनस कर देते तो 7.1, 7 से ज्यादा आती क्योंकि बेस है, और 14 में से इसको माइनस कर देते, इस टाइप से चलते आप। बात समझ गए जो मैं बोल रहा हूं, बहुत ध्यान से सुन लो। H प्लस कॉन्सेंट्रेशन अगर तुम्हारी 10 की पावर माइनस सिक्स से ज्यादा है तो ऐसे कर लो, 10 की पावर माइनस सिक्स से कम है तो आंसर याद है 6.9, सॉल्व करना है तो ऐसे कर लो, और अगर 10 की पावर माइनस सिक्स है तो ऐसे करो, फाइव छह से कम आएगी 5.9। और अगर तुम बेस ले लोगे, स्ट्रॉन्ग बेस ले लोगे, तो ये सबके सब जो आंसर तुम्हारे हैं वो पीएच की जगह पीओएच के हो जाएँगे, और फिर पीएच कैसे निकालोगे, 14 में से माइनस करके, तो आपका आंसर आ जाएगा। समझ गया बात? पहला केस पूरा डिटेल में समझा दिया, जो जो चीजें आपके लिए डाउट हो सकती है वो भी बता दिए पहले से इस टाइप के, ठीक। चलो इसको नोट करो फिर आगे बढ़ते हैं।
चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, केस 1 से रिलेटेड कुछ न्यूमेरिकल करेंगे। देखो Ionic Equilibrium में थ्योरी आप कितनी भी पढ़ लो, जब तक आप सवाल नहीं लगाओगे इसमें, इसमें आपको बहुत क्वेश्चन लगाने पड़ेंगे। जब तक आप इसमें क्वेश्चन नहीं लगाओगे ना, ये चैप्टर आपके ऊपर से निकल जाएगा। इसलिए मैं आपको बहुत सारे क्वेश्चन भी करवाऊँगा साथ ही साथ, ध्यान से देखना। पढ़ो सवाल, 10 की power minus five molar NaOH solution at 25 degree centigrade is diluted to 1000 times, ठीक है, the pH of resulting solution will be. अब आपको करना क्या है मुझे बताना जरा, H, uh, OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन, क्यों यहाँ NaOH है ना, तो OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन में क्या लिख सकता हूँ, यहाँ से 10 की पावर माइनस फाइव लिख सकता हूँ। अब उन्होंने ये बोला है कि डाइल्यूटेड टू टेन, uh, थाउजेंड टाइम्स बोल रहे हैं ये, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, अगर मैं आपसे ऐसा बोलूं, सपोज OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन जब लाइट चली जाती है तो हम M1 ले लेते हैं, देखना। अगर मैं आपसे ऐसा बोलूं कि OH माइनस की कॉन्सेंट्रेशन बिफोर डाइल्यूशन M1 है, ठीक है, वॉल्यूम बिफोर डाइल्यूशन V1 है, कॉन्सेंट्रेशन आफ्टर डाइल्यूशन M2 और वॉल्यूम आफ्टर डाइल्यूशन V2, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, डाइल्यूशन के बाद चेक करना है ना हमें पीएच, तो चलो स्टार्टिंग में बताना M1 कितना है, ये जो दिया है ये M1 दिया है, कितना, 10 की पावर माइनस फाइव। स्टार्टिंग में मैं बोल देता हूँ V है, वॉल्यूम क्या है V। M2 मुझे निकालना है और V2 क्या है, कितना बोला है आपसे, हन-, आ, थाउजेंड टाइम्स डाइल्यूट कर दिया, तो थाउजेंड we कर देता हूँ मैं। V2 क्या हो जाएगा, थाउजेंड we, we से भी उड़ा दो तो M2 क्या आ गया आपका, 10 की पावर माइनस फाइव अपॉन थाउजेंड, क्या हो गया 10 की पावर माइनस एट। अब ध्यान से सुनना, अब OH माइनस न्यू कॉन्सेंट्रेशन जो हो गई आफ्टर डाइल्यूशन वो हो गई 10 की पावर माइनस एट। अब ये देखो मैंने आपको बताया था केस, केस अभी पीछे जो पढ़ाया है, H प्लस कॉन्सेंट्रेशन जब 10 की पावर माइनस सिक्स से कम होती है तो उसका डायरेक्ट आंसर 6.9 बताया था। अगर OH माइनस टेन की पावर माइनस सिक्स से कम है तो उसका जो आंसर पहले निकलेगा वो तो पीओएच निकलेगा ना 6.9। अगर मैं इसको पूरा वैसे ही सॉल्व करूँ तो पीओएच जो आएगी वो आएगी आपकी 6.9। मुझे पीएच चाहिए तो पीएच कैसे निकालोगे, 14 माइनस सिक्स पॉइंट नाइन मतलब 7.1, मतलब बिटवीन 7 टू 8 आपकी पीएच आ जाएगी ये। समझ गया बात को कैसे किया? फिर, फिर सुन लो बहुत ध्यान से। स्टार्टिंग में OH माइनस कॉन्सेंट्रेशन आपकी 10 की पावर माइनस फाइव थी, ठीक है, जिसको मैंने M1 मान लिया। स्टार्टिंग का वॉल्यूम V मान लिया। बाद में ऐसा बोलना है कि आप वॉल्यूम को 1000 टाइम्स कर दिया, मतलब V2 तुम्हारा कितना हो जाएगा 1000 V। तो अब बताओ नई कॉन्सेंट्रेशन OH माइनस की क्या हो जाएगी, वो हो जाएगी 10 की पावर माइनस एट। और ये तो आ गया आपका दूसरे केस में, कौन सा वाला, कि जब H प्लस कॉन्सेंट्रेशन 10 की पावर माइनस सिक्स से कम होती थी, सेम वही रिप्लेस कर दो, क्या OH माइनस अगर 10 की पावर माइनस सिक्स से कम हो जाए तो पीओएच जो आएगी वो 6.9 आएगी सॉल्व करने पर स्टार्टिंग में, और आपको पीएच निकालनी तो 14 में से माइनस करना पड़ेगा। समझ गए, इस तरीके से करना। अगला सवाल देखना, Equal volume of two HCl solution of pH this and pH this were mixed, find pH of resulting solution. अब कई लोग इसमें क्या गलती करते हैं, सर तीन प्लस पांच इज इक्वल टू आठ, वाह ऐसे थोड़ी करना, पागल हो गया, ऐसा नहीं करते, ध्यान से सुनना जरा। दो सॉल्यूशन है, इक्वल वॉल्यूम है, ठीक है, दोनों ही एसिडिक सॉल्यूशन है, तो हमने मोल कॉन्सेप्ट में सीखा था मोलैरिटी ऑन मिक्सिंग, तो मैं क्या करूंगा, मिक्सिंग पर मोलैरिटी निकालूंगा, एचसीएल का एन फैक्टर तो अपना वन है, तो मैं ऐसा बोल रहा हूं क्या, H plus net, H plus net ये क्या आएगी, ये दोनों ही एसिडिक सॉल्यूशन है, तो मैं लिखूंगा M one V one N factor one plus M two V two N factor two, ऐसे लिखते थे अपन, divided up by V one plus V two. Equal volume है तो मैं वॉल्यूम सपोज वी मान लेता हूं, एम वन कितना है वो यहां से निकालो, अगर तुम्हारी पीएच थ्री है तो एच प्लस टेन की पावर माइनस थ्री होगी, भाई सिंपल सी चीज है, फॉर्मूला पीएच का फॉर्मूला क्या होता है, minus log of H plus होता है ना। अगर तुम्हारा पीएच तीन है तो एच प्लस कॉन्सेंट्रेशन क्या होगी, टेन की पावर माइनस थ्री, तो एम वन हो गया टेन की पावर माइनस थ्री, वॉल्यूम मैंने वी ले लिया, ठीक है, वॉल्यूम मैंने क्या ले लिया वी, और एन फैक्टर तुम्हारा वन है तो वो वन पुट कर दिया, प्लस यहां एम टू बताना, अगर पीएच पांच है तो एच प्लस टेन की पावर माइनस पांच आएगा और वॉल्यूम वी ले लिया, एन फैक्टर फिर से वन एच सी एल है। टोटल वॉल्यूम क्या है, V plus V, V one plus V two ना, वी प्लस वी, बस आ गया आंसर। देखो एच प्लस नेट क्या आ गया तुम्हारा, ये आ गया टेन की power minus three plus ten की power minus five divided by two, V तो कैंसिल हो गया, ऊपर से वी कॉमन ले लो और नीचे टू वी आएगा, वी से वी उड़ा देना, ऐसा दिखेगा। अब बस इसको आपको सॉल्व करना है, कर लो सॉल्व, कैसे करोगे, पीएच निकाल लो कैसे, माइनस लॉग ऑफ टेन की पावर माइनस थ्री प्लस टेन की power minus five divided by two, थोड़ी सी यहां पर मैथ्स लगा लो, क्या करो, टेन की पावर माइनस फाइव कॉमन ले लेते हैं, टेन की पावर माइनस फाइव कॉमन ले लेते हैं, तो ऐसा दिखेगा माइनस लॉग टेन की पावर माइनस फाइव और ये दिखेगा टेन की पावर यहां टू हो जाएगा, हंड्रेड हो जाएगा और plus one divide by two, hundred plus one by two मतलब one zero one by two, approximately hundred ही ले लो, आसपास कैलकुलेशन आ जाएगी। तो ये फिफ्टी लिख सकता हूं मैं इसे, तो माइनस लॉग टेन की power minus five into fifty, जिसको मैं क्या लिखूंगा, minus log five into ten की पावर माइनस फोर लिख सकता हूं, फिफ्टी इंटू टेन की power minus five, five into ten की पावर माइनस फोर। तो यहां से पीएच का फॉर्मूला देखो, अब वही वाली बात आ गई क्या, minus log A into ten की पावर माइनस बी, तो बी माइनस लॉग ए, और लॉग पांच कितना होता है, ये मैंने लॉग की यहां वैल्यू लिख रखी है, इसको नोट करके याद कर लेना। लॉग पांच होता है पॉइंट सेवन, तो फोर माइनस पॉइंट सेवन ये आ जाएगा आपका three point three is the final answer. समझ गए, ये सब कैलकुलेशन आपको आनी चाहिए लॉग की, ठीक है, मैथ्स में सिंपल सिंपल कैलकुलेशन होती है। मेन कहानी यहां तक है, आपकी जो केमिस्ट्री लगनी है वो पहली लाइन में लगनी है बस, उसके बाद मैथ्स लगना है, आयनिक में यही होगा। तो थोड़ी मैथ्स आपकी अच्छी होनी चाहिए, लॉग वगैरह आना चाहिए आपको, है ना।
बहुत सिंपल सिंपल सी चीजें हैं, ज्यादा कुछ है भी नहीं इसमें। तो मैंने क्या करा, H प्लस नेट निकाला, नेट कॉन्सेंट्रेशन H प्लस की, उसके बाद पीएच का फॉर्मूला लगा दिया, मैथ्स लगा दिया, आगे आंसर है ना। तो ये कहानी है, ये क्वेश्चन हमने कर लिए, ठीक है। चलो ये केस 1 हो गया अपना। अगर आपके पास स्ट्रॉन्ग एसिड या बेस आ जाए तो ऐसे करना है। अब हम क्या करेंगे पता है, दो अपने पास मिक्सचर दे दें, किसका, एसिड का या बेस का, किसका, स्ट्रॉन्ग का, तो क्या होगा वो भी देख लेंगे। पहले आप इसको नोट कर लो। चलो बच्चा आगे बढ़ते हैं, केस 2 पे चलते हैं। अगर आपको दो स्ट्रॉन्ग एसिड का मिक्सचर दे दे, मतलब एक एसिड एक एसिड दोनों स्ट्रॉन्ग मिक्स कर दिया, एक एसिड दूसरा बेस दोनों स्ट्रॉन्ग मिक्स कर दिया, एक बेस दूसरा बेस दोनों स्ट्रॉन्ग मिक्स कर दिया, मतलब स्ट्रॉन्ग होना चाहिए। तो जब एसिड एसिड या बेस बेस होंगे तो H प्लस और OH माइनस वो डिपेंड करता है कि आपको क्या लेना है। अगर मान लो मेरे पास दोनों एसिडिक सॉल्यूशन है, ठीक है, दोनों HCl दे दिए मान लो, तो मैं क्या करूंगा, H प्लस लूंगा। दोनों बेस दे दिए तो OH माइनस लूंगा। एक एसिड एक बेस दे दिया तो आप ये देख लेना किसके ग्राम इक्विवेलेंट ज्यादा हैं, जो ज्यादा है मतलब वही सॉल्यूशन बचेगा, वही नेचर होगा, तो हम H प्लस या OH माइनस उसके अकॉर्डिंग उठा लेंगे, ठीक है, ध्यान से समझना। तो इसके लिए मैं फॉर्मूला लगाऊंगा क्या, M one V one N factor one plus minus M two V two N factor two divided by V one plus V two, इधर मॉड लगा दो। अगर दोनों एसिड हुए तो प्लस लेना, ध्यान सुनना, अगर दोनों एसिड तो प्लस, दोनों बेस तो भी प्लस, एक एसिड एक बेस तो माइनस। इस बात को यहां पर अपन लिखेंगे एम आई स्टार, क्या, दोनों सॉल्यूशन, इंग्लिश वाली हिंदी तो पढ़ लेते हो ना, एसिडिक तो प्लस लेना है, दोनों सॉल्यूशन बेसिक तो भी प्लस लेना है क्योंकि ग्राम इक्विवेलेंट जुड़ेंगे, एक एसिड एंड एक बेस, वन एसिड और वन बेस हुआ तो माइनस लेना है। अब जब तुम यहां माइनस लगाओगे तो या तो ये वैल्यू बड़ी होगी या ये बड़ी होगी, जो वैल्यू बड़ी हो वही नेचर होगा सॉल्यूशन का। मान लो एसिडिक की वैल्यू बड़ी है तो H प्लस लेना, बेस की वैल्यू बड़ी है तो बेसिक ले लेना। वन और टू आपके ऊपर है, किसको वन मानना है किसको टू मानना है। मैं कुछ क्वेश्चन में अप्लाई करके बता दूंगा तो आप समझ जाओगे। जैसे फाइंड पीएच ऑफ, ये दे रखा mixture, 50 M L of M by five H C L is mixed with, plus का मतलब मिक्स्ड होता है ना, प्लस मतलब is mixed with 50 M L of M by ten H two S O four. दोनों ही एसिड है, ये तो आपको पक्का पता है बेटा, एच सी एल भी एसिड है और एच टू एस ओ फोर भी एसिड है। मतलब जब मैं इसके लिए सॉल्यूशन ये लिखूंगा तो ये क्या लिखूंगा बताओ जरा, H प्लस कॉन्सेंट्रेशन लिखूंगा ना, क्यों, ये भी एसिड है ये भी एसिड है तो फाइनल भी एसिड ही आएगा, बेस थोड़ी बन जाएगा, है ना। तो H plus concentration is equal to M by five का मतलब क्या है, मोलैरिटी वन बाई फाइव, तो M one into N factor H C L का one into volume fifty, M L में ही रखने दो क्योंकि नीचे भी वॉल्यूम एम एल में ही आएगा, तो आपको यूनिट कन्वर्जन की जरूरत नहीं पड़ेगी, है ना।
plus M two molarity one by ten, M by ten मतलब molarity one by ten into इसका वॉल्यूम कितना है, सॉरी इसका एन फैक्टर कितना है दो और वॉल्यूम कितना है फिफ्टी, तो M two into N factor two into volume divided by, divided by क्या, V one plus V two, पचास प्लस पचास। समझ गए बात को? M one V one N factor one plus M two V two N factor two divide by V one plus V two. अब देखना जरा ध्यान से, सॉल्व कर लो इसको थोड़ा सा। क्या पचास बाय पांच दस प्लस ये क्या हो गया, पांच इंटू दो दस, जीरो से जीरो उड़ा दो, डिवाइड बाय सौ, तो ट्वेंटी बाय हंड्रेड मतलब ट्वेंटी इंटू टेन की पावर माइनस टू, मतलब टू इंटू टेन की पावर माइनस वन। तो यहां से मैं पीएच लिख रहा हूं क्या, minus log of two into ten की पावर माइनस वन। फॉर्मूला फिर से वही आ गया, देखो minus log A into ten की पावर माइनस बी, तो क्या आ जाएगा बी माइनस लॉग ए, तो वन माइनस पॉइंट थ्री कितना हो गया ये पॉइंट सेवन। समझ गए किस तरीके से सॉल्व करना, और भी क्वेश्चन करके बताऊंगा मैं आपको, है ना। ये पहला क्वेश्चन था। दोनों अगर एसिड है तो इस तरीके से सॉल्व करना, प्लस लेना आपको, दोनों बेस होते तब भी प्लस लेंगे, एक एसिड एक बेस तो माइनस लेंगे। दोनों एसिड वाला मैंने बता दिया, अब मैं आपको दोनों बेस वाला बता दूंगा और एक एसिड एक बेस वाला, तो तीनों केस कवर हो जाएंगे, ठीक है। चलो इसको नोट करो फटाफट से। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको दो और केस बता रहा हूं जिसमें बहुत शानदार चीज है। क्या है, एक बेस और एक एसिड हो जाए और दोनों बेस हो जाए, तो तीनों केसेस कवर हो जाएंगे, खुश रहोगे, ठीक है। चलो ध्यान से देखना जरा। अगर मैं यहां पर ऐसा लिखूं, बहुत ध्यान से देखना, बेस और एसिड, तो मुझे पहले ये थोड़ी पता है कि एसिडिक सॉल्यूशन होगा कि बेसिक होगा, मुझे पहले से नहीं पता कि क्या होगा। क्यों भाई, एसिड के अगर ग्राम इक्विवेलेंट ज्यादा हुए तो एसिडिक होगा, बेस के हुए तो बेसिक होगा, वो हम चेक कर लेंगे। कैसे, कौन सा फॉर्मूला लगाएंगे, M one V one N factor one minus लगाऊंगा M two V two N factor two divided by V one plus V two, ऐसे लिखेंगे अपन। नीचे माइनस मत लगा देना, वॉल्यूम माइनस थोड़ी होगा, ऐड करोगे दो चीजों को तो वॉल्यूम ऐड होगा ना, पागल हो गया, हो गया है ना। चलो ध्यान से देखना। अब मैं क्या करूंगा, मोलैरिटी पुट करूंगा। अच्छा वन किसको मानना है, टू किसको मानना है, किसी को ही मान लो, आपकी इच्छा। मैं इसको वन इसको टू ले लेता हूं, ठीक है। तो एम वन, एम वन कितना है, एम बाई टू मतलब molarity one by two, volume V one कितना सेवेंटी फाइव, एन फैक्टर बोलना है इसका कितना है बेटा दो, माइनस एम टू। अच्छा यहां सिर्फ एम लिख दिया, मतलब एम लिखा है मतलब one molar, M by two लिखा मतलब वन बाई टू, ऐसा तो एम लिखा मतलब वन, वॉल्यूम कितना है पच्चीस, एन फैक्टर एच सी एल का कितना वन, मॉड लगा दूं, divided by V one plus V two, seventy five plus twenty five is equal to hundred. क्या बात है। अब मैं क्या करूंगा, इसको सॉल्व करूंगा, इसको सॉल्व करूंगा, इसके अकॉर्डिंग मैं डिसाइड करूंगा कि यहां क्या लिखूंगा। ध्यान से देखना, टू से टू उड़ा दिया, सेवेंटी फाइव माइनस ट्वेंटी फाइव। अब ध्यान से देखो जरा, अब आप मुझे बता सकते हो सेवेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव में से कौन सा बड़ा है, इतना तो बता ही सकते हो। तो सेवेंटी फाइव बड़ा है मतलब ये वैल्यू बड़ी है, और ये किसको माना था, बेस को माना था, मतलब बेटा मुझे यहां पर OH माइनस लिखना होगा।
समझ गए? अगर एसिड बड़ा होता तो हम H प्लस लिख देते। और 75 माइनस ट्वेंटी फाइव कितना हो गया? 50 बाई सौ, मतलब पाँच इंटू टेन की पावर माइनस वन। ऐसे लिखा करो, है ना, थोड़ा ध्यान रखो जैसा मैं सॉल्व कर रहा हूँ। पाँच इंटू टेन की पावर माइनस वन, पॉइंट पाँच नहीं लिख रहा, पाँच इंटू टेन की पावर माइनस वन। अब मैं पीओएच लिखा लूँगा कैसे? माइनस लॉग पाँच इंटू टेन की पावर माइनस वन। अब देखो वही फॉर्मूला आ गया, minus log A into ten की पावर माइनस बी, तो बी माइनस लॉग ए, ठीक, और वन माइनस लॉग पाँच कितना होता है? लॉग पाँच, लॉग चार कितना होता था बताना जरा, लॉग फोर कितना होता था? लॉग फोर होता था two log two, log two कितना point three, point three into two point six, तो लॉग पाँच कितना था? पॉइंट सेवन, याद करो, वन माइनस पॉइंट सेवन मतलब ये हो गया आपका कितना? पॉइंट थ्री। ये पीओएच आया पॉइंट थ्री, तो पीएच क्या आ जाएगा? फोर्टीन में से माइनस कर दो पॉइंट थ्री, मतलब thirteen point seven is the pH. समझ गए कैसे सॉल्व किया? ये कहानी समझे? ये मैंने ऐसा कैसा लिखा? शुरू में मुझे नहीं पता कौन सा ज्यादा है, मैं जब सॉल्व करूँगा तभी तो पता चलेगा ये वैल्यू बड़ी है या ये वैल्यू बड़ी है, ठीक है। तो इस तरीके से मैंने सॉल्व किया, मुझे पता चला 75 आया, ये 20, अच्छा तो बेस ज्यादा है, बेस ज्यादा मतलब सॉल्यूशन बेसिक होगा ना, तो OH माइनस लेना पड़ेगा आपको। अच्छा, कभी अगर ऐसा यहाँ पर मोलैरिटी की जगह नॉर्मेलिटी दे दें तो डरना मत, मोलैरिटी इंटू एन फैक्टर ही नॉर्मेलिटी होती है, तो molarity into N factor normality, मतलब इस फॉर्मूले को मैं ऐसे भी बोल सकता हूँ N one V one minus N two V two upon V one plus V two, कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसे भी बोल सकते हो, है ना। अगला क्वेश्चन देखेंगे ध्यान से क्या कह रहे हैं इसमें। अगले क्वेश्चन में ये भी बेस है, ये भी बेस है, तो मैं क्या करूँगा, फाइनल मेरा सॉल्यूशन बेसिक आएगा ना, तो OH माइनस क्या हो जाएगा, M one V one N factor one plus M two V two N factor two divided by V one plus V two, ऐसे लिखूँगा मैं, सही है। एम वन बताना कितना है, एम बाई फाइव मतलब वन बाई फाइव, वॉल्यूम कितना है फिफ्टी, एन फैक्टर कितना है वन, एन एच का, प्लस एम टू कितना है वन बाई टू, क्यों एम बाई टू लिखा है ना, मतलब molarity one by two, volume कितना फिफ्टी और बी एच होल ट्वाइस का एन फैक्टर मतलब दो, divided by V one plus V two कितना पचास प्लस पचास सौ हो गया। अब ये फिफ्टी बाई फाइव कितना हो गया बेटा टेन, ये तो देखो सिंपल मैथ्स आ गई अब यहाँ से, है ना, टेन, इससे काटो ये कितना पचास डिवाइडेड बाई सौ, तो ये हो गया तुम्हारा साठ बाई सौ, साठ बाई सौ को लिख दूँ कितना सिक्स इंटू टेन की पावर माइनस वन, ऐसे लिख लिया करो। पी ओ एच निकाल लो कितना, minus log six into ten की पावर माइनस वन, तो ये क्या आ जाएगा वन माइनस लॉग छः, लॉग छः कितना होता है अभी मैंने बताया था, लॉग छः होगा आपका लॉग दो और तीन का सम कर दो ना, सही ना, तीन का डबल छः, हाँ सही है, लॉग टू और लॉग थ्री का sum, log three point four eight होता है और पॉइंट फोर एट और point three point seven eight, तो one minus point seven eight है ना, तो पॉइंट सिक्स और आपका ये हो गया one minus point seven eight कितना हो जाएगा, one minus point seven eight होगा आपका पॉइंट टू टू, ठीक है। तो ये आ गया आपका पीओएच, ध्यान से सुनना, ये पीओएच आया तो पीएच निकालने के लिए क्या करोगे, फोर्टीन माइनस पॉइंट टू टू करोगे, ठीक है, और पॉइंट टू टू माइनस कर दोगे तो ये आ जाएगा थर्टीन पॉइंट कितना आएगा, थर्टीन पॉइंट सेवन एट आ जाएगा शायद, देखना जरा, हाँ सही है। तो पीएच क्या आ गया थर्टीन पॉइंट सेवन एट, आना भी चाहिए सात से ज्यादा, क्यों? क्योंकि दोनों बेस है ना। यहां क्या था, एक एसिड एक बेस था, बेस ज्यादा बच रहा था तो पीएच देखो थर्टीन पॉइंट सेवन आ रहा है, कोई दिक्कत नहीं, आना चाहिए। तो इस तरीके से सॉल्व करने, तो मैंने आपको तीनों केस बता दिए, दोनों एसिड हो जाए स्ट्रॉन्ग, लेकिन ध्यान रखना स्ट्रॉन्ग होने चाहिए, दोनों स्ट्रॉन्ग एसिड दोनों स्ट्रॉन्ग बेस हो जाए, या एक स्ट्रॉन्ग एसिड और एक स्ट्रॉन्ग बेस होगा, ये केस है, ठीक है। बाकी वीक वाले भी केस आएंगे धीमे धीमे, आराम आराम से चलेंगे, सारे केसेस ध्यान से समझो। अभी मैंने स्ट्रॉन्ग वाले बताया आपको, है ना। चलो इसको नोट करो, फिर आगे बढ़ते हैं। चलो बच्चों तो आगे बढ़ते हैं, केस थ्री पर चलते हैं। केस थ्री क्या कह रहा है यहां पर, ध्यान से देखो, वीक मोनोबेसिक एसिड, मोनोबेसिक मतलब बेसिसिटी वन जो एक एच प्लस दे, या मोनोएसिडिक बेस मतलब बेसिसिटी वन जो एक OH माइनस दे, उस टाइप का, लेकिन वीक होना चाहिए। स्ट्रॉन्ग वाला तो हमने पहले ही कर लिया, वीक होना चाहिए, है ना। जैसे अब अगर अपन कोई वीक एसिड लेके चले, सपोज मैंने ले लिया एच ए, ध्यान से देखना जरा, एच ए को ब्रेक करोगे क्या बनेगा, एच प्लस और ए माइनस, इसका कुछ डिसोसिएशन कांस्टेंट के होगा, ठीक है। के को क्या बोलते हैं, डिसोसिएशन कांस्टेंट, मतलब इस इक्विलिब्रियम का इक्विलिब्रियम कांस्टेंट है जिसका नाम है डिसोसिएशन और आयोनाइजेशन कांस्टेंट। क्या नाम है बेटा, डिसोसिएशन और, और आयोनाइजेशन कांस्टेंट, आयोनाइजेशन कांस्टेंट, ठीक है। अब ध्यान से सुनना जरा, अगर मैं आपसे बोलूं कि T is equal to zero पर, मतलब इनिशियली, इनिशियली इसकी कॉन्सेंट्रेशन C है, स्टार्टिंग में तो ये होता ही नहीं है। अगर T is equal to T equilibrium पर, इक्विलिब्रियम के टाइम पे C में से इसकी कॉन्सेंट्रेशन में C अल्फा कम कर रहा हूं, क्यों? क्योंकि मैं यहां पर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन बेटा क्या बोल रहा हूं, ये बोल रहा हूं मैं अल्फा, वो कब बनेगी, जब C अल्फा कम हो और इनिशियल C हो, C से C उड़ जाए तभी अल्फा है। एक बार फिर समझना ये वाली बात ध्यान से, मैंने इनिशियल कॉन्सेंट्रेशन C ले ली, आप बोलोगे सर आज के पहले तो आप मोल लिखा करते थे केमिकल इक्विलिब्रियम में, भाई आप मोल में भी लिख सकते हो, कॉन्सेंट्रेशन में भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। C zero zero initial concentration C है, ये जीरो जीरो है। C में से मैंने C अल्फा ही क्यों कम किया, क्यों? क्योंकि डिग्री ऑफ डिसोसिएशन तुम्हारी अल्फा हो जाएगी, तो C अल्फा बाई C तभी आपका क्या आएगा, अल्फा आएगा। कई लोग ऐसा भी करते हैं, C में से सिर्फ अल्फा कम करते हैं या X कम करते हैं, तो उस केस में अल्फा बाई C या फिर X बाई C डीओडी हो जाएगी। अगर मुझे डीओडी को अल्फा बोलना है तो C अल्फा कम करना पड़ेगा। अब जितना यहां कम किया उतना ही यहां बनेगा C अल्फा और C अल्फा। अब मैं यहां K लिखूंगा, ध्यान से देखना जरा, K क्या आएगा, C alpha into C alpha upon C minus C alpha. थोड़ा सॉल्व कर लो, के क्या आ गया, सी स्क्वायर। अच्छा एक काम करो, नीचे से सी कॉमन ले लें, ऊपर से एक सी उड़ा दें, तो C alpha square upon 1 minus alpha. और 1 के रेस्पेक्ट में अल्फा बहुत ज्यादा, अल्फा बहुत कम होता है, 1 बहुत ज्यादा होता है। 1 के रेस्पेक्ट में अल्फा बहुत कम है, तो हम यहाँ पर नेग्लेक्शन भी कर सकते हैं। और यूजुअली ऐसा बोला जाता है कि अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन तुम्हारी 0.1 से कम है या 10% से कम है तो ही हम उसको क्या करेंगे, नेग्लेक्ट करेंगे, ठीक है, ये ध्यान रखना। तो 1 के रेस्पेक्ट में अल्फा को उड़ा दिया, मतलब 1 माइनस अल्फा क्या बन गया तुम्हारा, 1 बन गया, तो सी अल्फा स्क्वायर ये आ जाएगा। तो यहां से अल्फा क्या आ गया तुम्हारा, अंडर रूट के बाई सी। तो यहां पर आपको यूजुअली एक फॉर्मूला तो ये ध्यान रखना पड़ेगा, अल्फा क्या है, अंडर रूट के बाई सी, और दूसरा एच प्लस का ध्यान रखना पड़ेगा जिससे हम पीएच निकालेंगे। कैसे, एच प्लस कॉन्सेंट्रेशन को क्या लिखोगे, सी अल्फा लिखोगे, ठीक है, अल्फा क्या पुट करोगे, अंडर रूट के बाई सी, तो C under root के बाई सी, सी को अंदर ले गए, सी स्क्वायर आ जाएगा, नीचे से एक सी ऊपर से एक सी कट जाएगा, तो अंडर रूट के इंटू सी बचेगा। अब यहां से एच प्लस ये था, तो पीएच क्या लिखूंगा मैं, minus log of concentration of H plus, ठीक है, और एच प्लस कॉन्सेंट्रेशन ये पुट कर दोगे, अंडर रूट के इंटू सी, सॉल्व करोगे तो फाइनल लिख देता हूं, पीएच आएगा आपका one by two P K A minus log C, ये आएगा आपका। मतलब बहुत आसान सा फॉर्मूला हो गया। क्या ये फॉर्मूला याद करना है आपको डायरेक्ट, ये तो मैंने एक बार डेरिवेशन बता दिया, आगे भविष्य में अगर आप सवाल लगाओगे तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करोगे। तो दो फॉर्मूले याद रखने, एक अल्फा वाला और एक पीएच वाला, ठीक है, और एच प्लस का भी याद कर लेना क्या है, K A, sorry under root के इंटू सी या सी अल्फा, दो में से कोई भी याद कर लो। अब इसको अप्लाई कैसे करोगे, अप्लाई करने से पहले यहां पर एक आपने बुक्स वगैरह में भी पढ़ा होगा, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ होता है, ठीक है, नाम ऐसा सुना होगा कभी, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ। वो क्या होता है, वो इसी से रिलेटेड है, किसके लिए, वीक मोनोबेसिक एसिड के लिए, ठीक है। तो मैं क्या लिख रहा हूं यहां पर, स्टेटमेंट लिख रहा हूं, ओस्टवाल्ड, ओसवाल्ड नहीं ओस्टवाल्ड नाम है इसका, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ, ध्यान से सुनना जरा। ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ क्या कहता है, degree of dissociation DOD of weak electrolyte, of weak electrolyte, electrolyte मतलब वीक एसिड या weak base, weak electrolyte is inversely proportional to, is inversely proportional to square root, square root of the concentration और डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू, और directly proportional to square root square root of dilution. अब इसका मतलब क्या है ये समझना जरा, ध्यान से समझना, ये जो लिखा है एक बार पढ़ लो जरा क्या लिखा मैंने। Degree of dissociation is inversely proportional to square root of the concentration और directly proportional to square root of the dilution. मतलब आप यहां ध्यान से देखना क्या लिखा है, अल्फा क्या लिखा है, अंडर रूट के बाई सी। अच्छा यहां पर के तो कांस्टेंट होता है, तो अल्फा क्या लिखूंगा, inversely proportional to under root C. ये दो अल्फा अल्फा जैसे दिख रहा है ना, ये अल्फा डीओडी वाला अल्फा और ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल वाला रिलेशन है, वन बाई रूट सी, मतलब इनवर्सली टू रूट सी। अच्छा कॉन्सेंट्रेशन क्या होता है, मोल अपॉन वॉल्यूम, तो concentration is inversely proportional to क्या, वॉल्यूम। मतलब अल्फा अगर मैं कॉन्सेंट्रेशन को वन बाई we यहां पुट करूं तो directly proportional to root V. मतलब अब आप देखो जरा ध्यान से, degree of dissociation of weak electrolyte is inversely proportional to square root of the concentration और directly proportional to square root of the volume. तो ये ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ इसी से रिलेटेड टॉपिक है। तो क्या-क्या चीजें ध्यान रखनी है आपको, ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ क्या होता है, बेसिक स्टेटमेंट आपको पता होना चाहिए, ये लिखा है यहां से समझा दिया। अल्फा का फॉर्मूला याद कर लो, एच प्लस का फॉर्मूला और पीएच का फॉर्मूला याद कर लो, काम हो जाएगा आपका, ठीक है। जैसे यहां पर एक सवाल करके बता रहा हूं मैं, ध्यान से देखना। PH of point one molar this, ये क्या है, वीक एसिड, के दिया है इसका, और वैसे भी के आपको तभी देंगे जब वीक एसिड होगा, स्ट्रॉन्ग का तो के होता नहीं ना, क्यों, उसका तो के बहुत ज्यादा होता है भाई, इक्विलिब्रियम कांस्टेंट बहुत ज्यादा होगा, तो आपको के दिया मतलब वीक एसिड है, ठीक है। अब C S three C O H सिर्फ एक ही एच प्लस दे रहा है तो ये मोनोबेसिक है, क्या है ये, मोनोबेसिक है। आगे ऐसा भी केस आएगा कि वीक पॉलीबेसिक होगा, एक से ज्यादा एच प्लस देने वाला भी आएगा केस, है ना। ये क्या है, मोनोबेसिक वाला। तो ध्यान से देखना जरा मैं क्या लिख रहा हूं, पीएच निकालना है तो पीएच इज इक्वल टू क्या होता है, one by two PK minus log C. ये देखो सीधा one by two PK minus log C. PK निकाल लो जरा अलग से, के इतना दिया है तो पीके क्या आएगा, माइनस लॉग ऑफ के, मतलब माइनस लॉग टेन की power minus five, minus five आगे ले आओ तो पीके कितना आ गया, पांच आ गया। यहां पुट कर दें, वन बाई टू पीके पांच आ गया, माइनस लॉग सी भी अलग से निकाल लिया करो। लॉग सी क्या आएगा बताना जरा, सी कितना है कॉन्सेंट्रेशन पॉइंट वन, तो लॉग पॉइंट वन मतलब टेन की power minus one, minus one आगे ले आओ तो लॉग सी क्या आ जाएगा माइनस वन, तो log C minus one put करोगे और पहले से एक माइनस है तो प्लस हो जाएगा, और पांच और एक कितना होता है छह बाई दो, तो पीएच कितना आ गया आपका तीन आ गया। इस तरीके से आपको सॉल्व करना है। अगर इसी क्वेश्चन में आपसे पूछ लेते बताओ अल्फा क्या है, अल्फा, तो अल्फा क्या लगाते, अंडर रूट के बाई सी लगाते। अगर सपोज आपसे पूछ लेते तो अंडर रूट के कितना है टेन की पावर माइनस पांच और सी कितना है टेन की पावर माइनस वन, तो ये आ जाएगा टेन की पावर माइनस चार और इसका अंडर रूट माइनस कर दो यहाँ, मतलब डिवाइड कर दो टू से, तो टेन की पावर माइनस दो हो जाएगा, तो पॉइंट जीरो वन आ जाएगा अल्फा। तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो, ठीक है। अगर H plus concentration पूछ लेते, देखो यहां से तुम्हारा पीएच कितना आया, तीन आया ना, पीएच तीन आया तो H plus concentration क्या आ जाएगा, टेन की पावर माइनस तीन आ जाएगा ना, एंटी लॉग लेना पड़ेगा आपको।
सीधा सोच लो, टेन की पावर माइनस थ्री है तो पीएच तीन आएगा, उल्टा करना। अब मैं यहाँ पर आपके सामने फॉर्मूले लिख देता हूँ इसके। तो आप एक काम किया करो, जैसे मैं आपको केसेस बताते जा रहा हूँ ना, तो फॉर्मूले भी साथ-साथ लिखते जाओ कि इस केस के लिए ये फॉर्मूला लगाना है, इस केस के लिए ये फॉर्मूला लगाना है। तो क्या है, आपका टाइम बचेगा एग्जाम में, ठीक है। तो फॉर्मूले क्या-क्या ध्यान रखने हैं आपको इस वाले केस से रिलेटेड। सबसे पहले अल्फा, क्या अंडर रूट के बाई सी, दूसरा एच प्लस, क्या सी अल्फा या फिर अंडर रूट के ए into C, under root के इंटू सी, ऐसा याद रख सकते हो। और एक पीएच का फॉर्मूला क्या, आधा पी के माइनस लॉग सी, ठीक। और Ostwald dilution law number wise लिख लो, ये वन, ये टू, ये थ्री और ये फोर। ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ क्या है, alpha is inversely proportional to under root C और directly proportional to under root V. तो ये सारे फॉर्मूले इससे रिलेटेड हो गए। तो ये फॉर्मूले याद रखना, डायरेक्ट क्वेश्चन एग्जाम में बनाना है। मैं तो क्या समझाने के लिए आपको पूरा डेरिवेशन पूरा डिटेल में समझा रहा हूँ, आपको मेरी आदत पता ही है, जब तक मुझे मजा नहीं आता तब तक आपको ही मजा नहीं आएगा। तो पूरा अच्छे से अपन ने समझ लिया सारी चीजें और फॉर्मूले याद कर लिए। ये, ये फॉर्मूला याद कर लोगे ना आप, मतलब डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, ऐसा क्वेश्चन दिया जाएगा, आप बना लोगे, ठीक है। चलो इसको नोट करो, फिर हम आगे बढ़ते हैं, लिख लो इसे। चलो बच्चों आगे बढ़ते हैं, वीक एसिड से रिलेटेड दो तीन क्वेश्चन कर लो, पूरा समझ में आ जाएगा आपको डिटेल में। चलो आगे बढ़े, क्या पूछा है, find hydronium ion concentration of point two five molar H. ध्यान से सुनना। अच्छा हाइड्रोनियम आयन का यहां मतलब क्या है, हाइड्रोनियम आयन पता क्या होता है, एच प्लस होता है भाई। एच प्लस लिखो या एच थ्री ओ पॉजिटिव लिखो, बात बराबर है। क्यों, एच प्लस वाटर में एच थ्री ओ पॉजिटिव के फॉर्म में ही एग्जिस्ट करता है ना। तो ये कॉन्सेंट्रेशन अभी मैंने फॉर्मूला बोला था आपसे, क्या याद करो फॉर्मूला सी अल्फा या अंडर रूट के इंटू सी। तो सीधा फॉर्मूला लगाओ, आंसर पाओ, ठीक है। अंडर रूट के इंटू सी लगा रहा हूं, तो अंडर रूट के कितना है, फोर इंटू टेन की पावर माइनस एट, और कॉन्सेंट्रेशन कितना है, पॉइंट टू फाइव। अच्छा पॉइंट टू फाइव का मतलब क्या हो गया, पच्चीस बाई सौ, मतलब वन बाई फोर, चार से चार कट गया, और पॉइंट टू फाइव इंटू सीधा सीधा पॉइंट टू फाइव इंटू चार कितना होगा, वन ही होगा ना, ठीक है। तो टेन की पावर माइनस एट का अंडर रूट, ये आंसर आ गया आपका, मतलब टेन की पावर माइनस फोर। मान लो आपसे पीएच पूछ लेते, पीएच तो क्या बोलते, pH minus log of H plus, चार आगे ले आओ आंसर, कितना आसान है। अगर अल्फा पूछ लेते तो alpha is equal to under root K by C, K कितना है टेन, फोर इंटू टेन की पावर माइनस एट, सी कितना है, C point two five, point two five, two five, four क्यों लिख रहा हूं मैं, पॉइंट टू फाइव मतलब वन बाई फोर, फोर ऊपर जाएगा तो फोर का स्क्वायर इंटू टेन की पावर माइनस एट, तो क्या निकलेगा, फोर इंटू टेन की पावर माइनस फोर, अल्फा आ जाएगा। सारी चीजें बता दी मैंने, वैसे पूछा तो इन्होंने एच थ्री पॉजिटिव था ये, ठीक है। अगला सवाल, फॉर एच सी एन के दे रखा है और दो कॉन्सेंट्रेशन दे रखी है, एक सी वन एक C two, find the ratio of DOD, है ना, और अपन डीओडी में रेशियो में अल्फा वन बाई अल्फा टू निकालेंगे, ठीक, ये हमें निकालना है।
कैसे करेंगे? आपको ही पता है कि alpha is directly proportional to 1 by root C, बस काम हो गया। खैर के उन्होंने दिया है लेकिन जरूरत नहीं है उसकी, है ना। Alpha 1 by alpha 2 is equal to under root C two by C one, ऐसे करेंगे। Alpha 1 by alpha 2 is equal to under root C two कितना है 0.001 और सी वन कितना है 0.1, मतलब ये कुछ ऐसा है 10 की पावर माइनस थ्री और 10 की पावर माइनस वन का अंडर रूट। 10 की पावर माइनस वन ऊपर जाएगा तो 10 की पावर माइनस थ्री पहले से ही है, तो 10 की पावर माइनस टू बचेगा इसका अंडर रूट, मतलब ये क्या आ जाएगा 10 की पावर माइनस वन, मतलब रेशियो क्या आ गया one by ten, one is to ten is the final answer. समझ गए बात को? तो बहुत आसान चीज है, कोई ऐसा बहुत टफ चीज नहीं होती है। लोगों को Ionic Equilibrium के बारे में बहुत बड़ा भ्रम होता है। अगर आप चीजों को सीक्वेंस में पढ़ोगे ना तो आपको बहुत मजा आएगा इस चैप्टर में, और आपको इतना अच्छे से समझ में आएगा ये चैप्टर, आप बोलोगे सर हमारा सबसे अच्छा आयनिक ही है। यही ध्यान से देखते जाओ जो जो मैं करवाते जा रहा हूं। अगला सवाल, if DOD is 0.01 of M by ten solution of weak acid HA, find PK। अब मुझे एक बात बताओ, अल्फा क्या होता है? अंडर रूट के बाई सी होता है ना, बस काम हो गया, खत्म, क्वेश्चन ही खत्म। अल्फा कितना है? 0.01 है, मतलब 10 की power minus two, under root K निकाल लेते हैं, फिर पी के निकाल लेंगे। सी कितना है? मोलैरिटी वन बाई टेन, मतलब पॉइंट वन लिख दूं मैं, ठीक है। इसका क्या करो, होल स्क्वायर, तो 10 की पावर माइनस टू का स्क्वायर 10 की power minus four, K by point one. बहुत स्लोली आराम आराम से सीखो, है ना। के कितना आ जाएगा, पॉइंट वन को इधर ले जाओ तो 10 की पावर क्या बचेगा, पॉइंट वन को इधर ले जाओ 10 की पावर माइनस फाइव, तो पी के क्या आ जाएगा, minus log of K A, ten की power minus five, minus five आगे आएगा तो 5 आ जाएगा, तो पी के आपका क्या आ गया आंसर, 5 आ गया। कितना आसान है। तो जब कभी भी आप क्वेश्चन बनाने बैठो, अब मैं आपको बहुत बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट बता रहा हूं आयनिक का, आपको क्वेश्चन में मैक्सिमम क्वेश्चन में पीएच वगैरह पूछते हैं, ठीक है। तो जब कभी भी आप क्वेश्चन पढ़ो ना तो उसमें यह पहचान लो कि केस कौन सा है। अगर तुम केस पहचान गए ना तो आपको तुरंत स्ट्राइक कर जाएंगे कि अच्छा इस वाले केस का ऐसा करते थे, इस वाले केस का ऐसा करते थे। मैं जब भी क्वेश्चन सॉल्व करता हूं तो मुझे पहले से केस पता होता है कि इस वाले केस का है, तो मैं सीधे अटैक उसी फॉर्मूले पे करता हूं। आपको भी वही सिखा रहा हूं मैं, है ना। पहला केस क्या था, देखो पूरा रिवाइज करा देता हूं। शुरुआत में हमने क्या पढ़ा इस लेक्चर में, आयनिक प्रोडक्ट पढ़ा, ताकि हम पीएच का बेसिक समझ पाए, पीएच स्केल समझ पाए। मेन कहानी शुरू होती है पीएच कैलकुलेशन से। हमने तीन केस कवर किए आज, क्या क्या। पहला, अगर आपका स्ट्रॉन्ग एसिड है, मोनोबेसिक है, स्ट्रॉन्ग एसिड है, या आपका स्ट्रॉन्ग बेस है, ठीक है, मोनो एसिडिक बेस है, स्ट्रॉन्ग बेस है, तो हम कैसे करते थे, दो केस थे, H प्लस टेन की पावर माइनस सिक्स से कम और टेन की पावर माइनस सिक्स से ज्यादा। टेन की पावर माइनस सिक्स से कम का आंसर डायरेक्ट अपन सिक्स पॉइंट नाइन लिख देते थे। टेन की पावर माइनस सिक्स से अगर ज्यादा है तो हम पीएच का फॉर्मूला लगा के सॉल्व कर लेते थे, और टेन की पावर माइनस सिक्स अगर है तो फाइव पॉइंट नाइन होता था उसका, छह से थोड़ा सा कम, ठीक है। दूसरे केस में हमने मिक्सिंग का पढ़ा, दो स्ट्रॉन्ग एसिड आ जाए, दो स्ट्रॉन्ग बेस आ जाए, एक स्ट्रॉन्ग एसिड एक स्ट्रॉन्ग बेस आ जाए, तो किस तरीके से अप्रोच करना है, M one V one N factor one plus minus M two V two N factor two divide by V one plus V two, मतलब अपन जैसे मोल कॉन्स्टेंट में करते थे मोलैरिटी और मिक्सिंग वगैरह, वैसे ही करना है, ठीक है। दूसरा केस हो गया। तीसरा, अगर आपके पास वीक मोनोबेसिक एसिड आ जाए या मोनो एसिडिक बेस लेकिन वीक हो, तो उसमें ओस्टवाल्ड डाइल्यूशन लॉ वाले फॉर्मूले लगेंगे जो मैंने लिखे थे। क्या क्या लिखे थे फॉर्मूले, क्या क्या लिखे थे? Alpha under root K by C, H plus C alpha या under root K into C, P H is equal to आधा पी के माइनस लॉग सी, इस टाइप के फॉर्मूले, ठीक है। उससे रिलेटेड क्वेश्चन आप सारे बना लोगे। तो अभी आज के लेक्चर में हम इतना ही कर रहे हैं, केस 1, केस 2 और केस 3, ठीक है, यही आपको ध्यान रखना है। बाकी नेक्स्ट लेक्चर में अपन केस 4, केस 5 वगैरह भी पढ़ेंगे, ठीक है। तो बहुत अच्छे से सारे के सारे क्वेश्चन कर लेना, मैंने कई सारे क्वेश्चन आपको करवा दिए। इन तीन केसेस को बहुत स्ट्रॉन्ग करके अगले लेक्चर में आना आप, ठीक है, ताकि आपको नेक्स्ट लेक्चर में बहुत फटाफट चीजें समझ में आ जाए। तो ये केसेस बहुत बेसिक केस हैं, इसको बहुत अच्छे से आप रिवाइज करें। मतलब मैं तो कह रहा हूं कम से कम 2 से 3 बार ये लेक्चर देखें, तब इसके अगला लेक्चर देखें आप, तो आपको बहुत चीजें आसानी से समझ में आ जाएंगी, ठीक है। चलो मिलते हैं फिर नेक्स्ट लेक्चर में, इसको नोट कर लो।